सोच लीजिए वो अधिकारी कैसे होंगे मनिहारी विकास खंड के कि इनका जो है पैसा दूसरे अकाउंट में कैसे चला न्यू पड़ेगा, किसी का स्ट्रक्चर खड़ा होगा और किसी का ढलैया के लिए ऐसे सालों सालों लोग इंतजार करेंगे और ऐसा होता है इन गरीबों के। प्रधानमंत्री जी हमको आवास दे देंगे रहने के लिए तो भूल जाइए, क्योंकि वो पाने के लिए आपको रिश्वत देना पड़ेगा इन अधिकारियों को। भ्रष्टाचार का जीता जागता सबूत। गाजीपुर जिले का यह मनिहारी विकास खंड है और मनिहारी विकास खंड की तमाम सारी वीडियो आपने देखी होगी हमारे चैनल पर। और उसी मनिहारी विकास खंड के अंतर्गत सराय गोकुल में गांव में उपस्थित हूं और यहाँ पर एक सबसे बड़ा भ्रष्टाचार को उजागर करता है ये है प्रधानमंत्री आवास योजना। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत किसी गरीब को आवास दिया जाता है इसलिए कि वो अच्छे से अपना जीवन यापन करे, और जब उसमें कि, वो किसको दिया जाता है, जो सबसे गरीब व्यक्ति होता है वही दिया जाता है, उसी को दिया जाता है। और हमारे साथ जो ये महिला मौजूद है और इनको वो आवास इनको आवंटित किया गया, इनको मिला है, लेकिन वो आवास एक साल पहले ही मिला है, तब से न जाने कितने आवास बन गए होंगे, लेकिन इनका देखिए अभी न्यू न्यू भरकर ऐसे ही छोड़ दिया गया। क्यों? क्योंकि इनका एक किस्त तो आ जाता है, लेकिन जब दूसरा किस्त आता है तो दूसरा किस्त किसी दूसरे के खाता में, इन्हीं के गांव के दूसरे खाते में चला जाता है। सोच लीजिए वो अधिकारी कैसे होंगे मनिहारी विकास खंड के कि इनका जो है पैसा दूसरे अकाउंट में कैसे चला गया। एक बार वेरीफाई होता है, इसके बाद उसी अकाउंट में आना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ इनके साथ। ये गरीब महिला हैं, गरीब महिलाएं ऐसे तमाम जो आवास योजनाएं आते हैं ना, ऐसे ऐसे मैं बता दूं, अगर वास्तव वास्तविकता से अगर सही से जांच हो जाए ना, तो ऐसे ऐसे लोगों को आवास मिल जाता है गांव में, ऐसे ऐसे लोगों को मिल जाता है जिन्हें ज़रूरत नहीं है, और जिनको ज़रूरत है, जिनको ज़रूरत है उनको, उनके साथ ऐसा व्यवहार किया जाता है। देख लीजिए, न्यू उनका किसी का न्यू पड़ेगा, किसी का स्ट्रक्चर खड़ा होगा और किसी का ढलैया के लिए ऐसे सालों सालों लोग इंतजार करेंगे, और ऐसा होता है इन गरीबों के साथ। देख लीजिए प्रधानमंत्री आवास योजना का ये हाल है। गांव, ये गांव है मनिहारी विकास खंड के अंतर्गत, और गाजीपुर जिले की मैं बात करूं तो गाजीपुर जिले की इस समय बात कहने लायक नहीं है। क्या नाम है दादी आपका?
बासमती आदमी का गुड्डू।
अच्छा, बासमती। अच्छा, आपका एक किस्त आयल है, एक बाद ना।
चालीस हज़ार आयल है फिर ओकरे बाद नहीं आयल है। आयल है दूसरा के खाता में चल गया पता नहीं कैसे चल गया।
देखिए, एक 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 किस्त चालीस हजार का आता है, वो स्ट्रक्चर खड़ा करने के लिए, एक नींव डालने के लिए, वो इनके खाते में आया, क्रेडिट हुआ, लेकिन जब दूसरी किस्त की बारी आई तो वो किसी दूसरे के खाते में चला गया। और सोच लीजिए उन अधिकारियों को कि अगर वो दूसरे के खाते में चला भी गया तो आए नहीं जांच करने के लिए कि उनसे बात किया जाए और इनके खाते में ट्रांसफर किया जाए।
देख लीजिए, सोच लीजिए, उनको मान मनोबल होते कि गए थे लोग, उनसे कहे थे वो जिसके खाते में।
कैसे? गम सेवक में हाँ उनहु के कहा गल है तो कहा कि हम झाट माने कुछ न जानिला ओके प्रधान के। तो उ प्रधान के हाथ में ना अब इतना सुनना तो उनके लिखित दे देवे के चाही। हाँ कि जब ऐसे तान के बोलत है तो ओके लिखित कर दा कि वो आ जा पैसा इतना तान के बोलत है।
देखिए, सबसे बड़ा अपराध भी है, अगर आप जानकारी जानकारी नहीं, किसी के खाते में सरकारी पैसा अगर दूसरे खाते में जाता है, वो खुद व्यक्ति जिम्मेदार होता है और उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर कोई कार्रवाई नहीं।
हाँ वह भाई अब गरीब आदमी बानी हम कहाँ दाई धूप अब न धूप
और प्रधान प्रधान की मजबूरी होगी कि अगर उसे, उससे अगर तेजी आवाज़ में अगर उसको बोला जाएगा, अगर कुछ बोल देंगे तो हो सकता है कि अगली बार उनको वोट न दे।
इतना उ चढ़ी बोलत बा कहेला
तो वोट बैंक की राजनीति तो यहाँ पर चलती है और यही वोट बैंक की राजनीति आज गाजीपुर जिले का बंटा धार करके बैठी है। और ये मनिहारी विकास खंड के अंतर्गत एक सराय गोकुल गांव है और इस गांव में देखिए ये महिला है और महिला का ये नींव भरकर छोड़ दिया गया है। विकास खंड मनिहारी के जो अधिकारी हैं वो आएंगे नहीं, जांच करेंगे नहीं तो कैसे पता चलेगा और इस गरीब का घर कैसे बनेगा। एक साल हो गया, अभी नींव डाल के है और न जाने कब इसका स्ट्रक्चर खड़ा होगा और इसके ऊपर ढलैया कब होगी, और ऐसा करते करते न जाने कितनी कितने साल बीत जाएंगे, लेकिन ऐसा होगा नहीं।
साल बीत जाई कि
अच्छा, पैसा वैसा भी लिया जाता है क्या? पैसा वैसा लेते मांगते हैं लोग ऐसा?
नहीं।
अच्छा,
पैसा मांगना उ गम सेवक बीस हज़ार बीस हज़ार भाई मांगे तो कहा कि सब कोई ओमे मिल के खाए के है। बीस हज़ार तक।
सही बात है। और आपको अगर किसी गरीब का प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत आपको लगेगा कि प्रधानमंत्री जी हमको आवास दे देंगे रहने के लिए, तो भूल जाइए, क्योंकि वो पाने के लिए आपको रिश्वत देना पड़ेगा इन अधिकारियों को। और और समझ लीजिए प्रधानमंत्री जी कि आप जब भाषण देते हैं ना, तो पहली बार पहली बार आपका भाषण सुन के लोगों को बहुत खुशी हुई थी, जब आपने कहा था कि भ्रष्टाचारियों से नफरत करने की ज़रूरत है, लेकिन आपने शायद उत्तर प्रदेश के लिए छूट दे रखी है यहाँ के अधिकारियों को, क्योंकि यहाँ के अधिकारी पूरी तरीके से भ्रष्टाचार में एकदम से लिप्त हैं। क्योंकि अगर पैसा नहीं लेंगे तो आपके जो प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत उन गरीबों को आवास तो नहीं मिलेगा, और आवास अगर लेना है उन गरीबों को तो उनको अब पैसा देना पड़ेगा। और जानते हैं वो पैसा कहाँ से देगा? थोड़ा बहुत उसके पास ज़मीन होगी ना तो उसे गिरवी रख देगा कि चलो रहने के लिए तो घर बन जाएगा, और जब घर बन जाएगा तो फिर धीरे धीरे कमा कर उसको छुड़ा लेंगे। ये स्थिति है गाजीपुर जिले की, और गाजीपुर जिले के मनिहारी विकास खंड की मैं बात कर रहा हूँ। और मनिहारी विकास खंड का जो ये गांव है सराय गोकुल, सराय गोकुल ग्राम सभा में और भी चीज़ें मैं दिखाऊंगा। यहाँ पर पंचायत भवन का क्या बंटा धार करके रखा है यहाँ के लोगों ने, सोच लीजिए। अगर सोच लीजिए, ऐसा कुछ नहीं है कि काम नहीं करना चाहते, ऐसे प्रधान हैं, ऐसे ग्राम प्रधान हैं गाजीपुर जिले में ही कि उनके गांव में जाकर देख लिया जाए तो लगेगा कि गांव उनका स्वर्ग बन गया है। लेकिन ऐसे भी गांव हैं, ऐसे कई सारे गांव हैं जिन जिनके गांव में ऐसे ऐसे गरीबों को, को अभी तक ऐसे ऐसी योजनाओं से जोड़ने के लिए तो उनका नाम रहता है, लेकिन उनको जोड़ा नहीं जाता है।
ऐसे ही किसी का नींव भरकर छोड़ दिया गया होगा, किसी का स्ट्रक्चर खड़ा करके छोड़ दिया होगा और किसी का ढलैया के लिए वो इंतजार कर रहा होगा कि अब पैसा आएगा तो हम ढलैया कर लेंगे। लेकिन पैसा तो आता है, आएगा पैसा, लेकिन आएगा, लेकिन वो कहाँ चला जाएगा ये पता नहीं। तो चलिए, आप ऐसे योजनाओं को इन गरीबों को देते रहिए और अधिकारियों को ऐसे ही मौज उड़ाते उड़ाते रहने दीजिए, क्योंकि आप जब तक कार्रवाई नहीं करेंगे तब तक वो ऐसे ही मौज उड़ाएंगे। और आपने तो जब कह दिया कि नहीं भ्रष्टाचारियों से नफरत करने की ज़रूरत है तो बहुत खुशी हुई थी। मुझे लगा था कि अब जो है इस देश में भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा, लेकिन उतनी ही दो तेजी से, दोगुनी तेजी से इस इस गाजीपुर जिले में और इस उत्तर प्रदेश में भ्रष्टाचार शुरू हो गया है। देख लीजिए, ये भ्रष्टाचार का जीता जागता सबूत है। और ऐसी कई सारी वीडियो हमारे चैनल पर देखी होगी आप लोगों ने कि तमाम सड़कें खराब हैं, गांव की हालात बद से बदतर है, जो अधिकारी हैं आते हैं, लूटते हैं, चले जाते हैं। यहाँ पर एक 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 जो हमारे सहयोगी रिपोर्टर हैं उन्होंने बताया था कि आते हैं लोग, आते हैं अधिकारी आते हैं, जब उनको कहा जाता है कि जाइए गांव में सर्वे करने के लिए तो उन्हीं जाते हैं ना, तो जानते हैं किसके यहाँ बैठते हैं, ऐसे चमचे होते हैं गांव में उन अधिकारियों के, उन्हीं चमचों के यहाँ जाके वो बैठ जाते हैं और उन पूरे गांव का सर्वे उन्हीं चमचों के यहाँ से वो लेके चले जाते हैं। जबकि उनको आदेश रहता है कि घर घर जाएं और घर घर लोगों की तकलीफों को देखें, जाने, सुने और इसके बाद जांच करें। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। गांव में एक जगह बैठ जाएंगे और पूरे गांव का हाल चाल ले लेंगे वो और चले जाएंगे। ये सब चीज़ें हो रही है इस ज़िले में, इस ये इसी गाजीपुर ज़िले में। और थोड़ा सा इस पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। क्या कहें आपको, कोई अधिकारी आया बताया?
ना केहू ना आयल अबहीं जाँच करे हमार। हमारे तो केहू ना आयल, भले ऊपर ऊपर आयल होखन त का करी बाकी हमारे तो ना केहू आयल जाँच करे केहू ना आयल अबहीं।
अच्छा, तो का लगत है कि घरवा बन जाएगी ना आपको?
अब के जान बाकी बन जाई कि का होई, जब पैसे ना मिले तो का घर बनी। गरीब आदमी है जा हमन के खुदे ठोकर उठा के गइल बाड़ा कमाए, कपार पर बोझा उठवही के ना बा। हाँ तो गइल ठोकरिया है, हम बानी में मेहरारू बन के घरे दूगो लइकन लेके, तो हम कहाँ छानबीन करी। ये तो दिक्कत बा हमन के, कहाँ गरीब आदमी कहाँ जाए जा, हम ना पढ़ल बाड़ा ना लिखल बाड़ा। का करे।
देखिए, ये ये गरीब महिला है और गरीब महिला पूरी तरीके से टूट गई है कि अब लगता है कि मेरा घर नहीं बनेगा। इनको भी आवास आया होगा, जब इनका नाम आया होगा और पहली किस्त आई होगी तो ये बहुत खुश हुई होंगी कि अब चलिए हमारा किस्त आ गया और अब जो है घर बन जाएगा। लेकिन एक किस्त आई, उसके बाद दूसरा किस्त दूसरे के खाते में चली गई। आप सोच लीजिए। और बीडीओ साहब आप देख लीजिए, जांच कर लीजिए, क्या करेंगे पता नहीं, क्योंकि अगर कुछ करते और जांच करते तो शायद ऐसी इस गरीब महिला के साथ ऐसा नहीं, कुछ नहीं होता। और मैं ये वीडियो भेजूंगा बीडीओ साहब को, थोड़ा देखिएगा, और नहीं तो फिर हम आएंगे मनिहारी विकास खंड में पूछने के लिए। और अगर आपको रोकना होगा, टोकना होगा तो जो भी करना है कर लीजिएगा, लेकिन हम आपके विकास खंड के हर उस गांव में जाएंगे जहां पर ऐसे पीड़ित लोग रहेंगे।
तो चलिए बस इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो के साथ हम जल्द उपस्थित होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।